नमस्कार, स्वागत। आप देखना शुरू कर दिए BPS News और मैं हूं संतोष कुमार पार्थ। जानते हैं hilsa अनुमंडल के टॉप खबर। पहली खबर से शुरुआत करते हैं। nalanda जिला के चंडी प्रखंड कार्यालय में नए पदस्थापित बीडीओ राजदेव रजक ने अपना पद ग्रहण किया। उसके बाद प्रखंड कार्यालय में कर्मियों से परिचय जाना। उन्होंने कहा कि सरकार के द्वारा संचालित योजना को धरातल पर उतारना काम है। nalanda जिला में चंडी प्रखंड को बेहतर प्रखंड बनाना है। स्थानीय जनप्रतिनिधि को जैसे ही पता चला कि प्रखंड कार्यालय में पहुंचकर उन्हें बुके देकर स्वागत करने का काम किया है। आपस थाना क्षेत्र के पकड़ी गांव में मामूली विवाद को लेकर भतीजा ने अपने चाचा एवं चाची को लाठी डंडे से मार पीट कर गंभीर रूप से घायल कर दिया। घायल चाचा एवं चाची की पहचान करापसराय थाना क्षेत्र के पकड़ी गांव निवासी लाल यादव के 55 वर्षीय पुत्र रंजीत यादव एवं रंजीत यादव के 50 वर्षीय पत्नी रिंकू देवी के रूप में किया गया। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के डॉक्टर अरुण कुमार सिन्हा ने बताया कि रिंकू देवी एवं रंजीत यादव को प्राथमिक उपचार करने के बाद बेहतर इलाज के लिए पटना पीएमसीएच रेफर कर दिया गया। nalanda जिला के दीपनगर थाना क्षेत्र के अयोध्या प्रसाद के पुत्र अश्वनी कुमार हिलसा शहर के विद्यापुरी मोहल्ला में बाइक को लगाकर घर के अंदर थे। इस दौरान अज्ञात चोरों के द्वारा चोरी कर लिया गया है। ओडी ऑफिसर अपूर्वा सिंह ने बताया कि मामला आया है, पुलिस जांच पड़ताल कर रही है। सोमवार को hilsa थाना कैंपस में मुहर्रम पर्व को लेकर मुस्लिम समुदाय के लोगों के साथ hilsa के एसडीओ प्रवीण कुमार, डीएसपी सुमित कुमार, थाना अध्यक्ष अभिजीत कुमार, सीओ मोहम्मद इकबाल अहमद, बीडीओ अमर कुमार, hilsa नगर परिषद के कार्यपालक पदाधिकारी मुस्लिम समुदाय के लोगों के साथ बैठक किया। बैठक के दौरान मुहर्रम पर्व को लेकर चर्चाएं किया, जिसमें खासकर मुस्लिम समुदाय के लोगों के द्वारा निकलने वाला जुलूस में किसी प्रकार के अस्त्र शस्त्र, लाठी डंडे, तलवार ये सब नहीं लाना है। मुहर्रम पर्व को लेकर शांति विधि व्यवस्था बनाए रखने को लेकर hilsa के एसडीओ प्रवीण कुमार एवं डीएसपी सुमित कुमार इस दौरान hilsa थाना में पदस्थापित पुलिसकर्मियों को कई आवश्यक दिशा निर्देश देते हुए कहा है कि आप सभी लोग मुहर्रम पर्व को लेकर पूरी तरह मुस्तैद रहें, सरकार के द्वारा जारी गाइडलाइन का पालन लोगों के बीच में कराने का काम करें। साथ में मुहर्रम पर्व को लेकर शांति विधि व्यवस्था बनाए रखने को लेकर कई आवश्यक दिशा निर्देश देने का काम किया। साथ में उन्होंने कहा कि आप सभी लोग स्थानीय जनप्रतिनिधि एवं समाज सेवियों से मिलजुल कर ध्यान रखें कि कहीं किस तरह की कोई अपवाद तो नहीं होने वाला है, किस तरह आगे विवाद तो नहीं बढ़ने वाला, इस पर भी विशेष रूप से ध्यान देने की आवश्यकता है।
पर्व को लेकर सोमवार को hilsa थाना कैंपस से फ्लैग मार्च निकाला गया। इस दौरान hilsa के एसडीओ प्रवीण कुमार, डीएसपी सुमित कुमार, थानाध्यक्ष अभिजीत कुमार ने साफ लफ्जों में कहा कि शांति विधि व्यवस्था बनाए रखने को लेकर फ्लैग मार्च निकाला गया है, जो कि hilsa थाना कैंपस से निकलकर शहर के आर्य समाज रोड, दरगाह रोड, दक्षिणी कोरीटोला, उत्तरी कोरीटोला, काली स्थान समेत विभिन्न चौक चौराहे से गुजरा है।
सोमवार को करापसराय थाना कैंपस में मुस्लिम समुदाय के लोगों के साथ मुहर्रम पर्व को लेकर थानाध्यक्ष अमित कुमार सिंह ने बैठक किया। बैठक के दौरान मुस्लिम समुदाय के लोगों को साफ तौर पर कहा कि सरकार के द्वारा जारी गाइडलाइन का पालन करते हुए मुहर्रम पर्व मनाने का काम करें। खासकर उन्होंने कहा कि
मुहर्रम पर्व को लेकर करापसरा प्रखंड क्षेत्र में निकलने वाला जुलूस में बिल्कुल भी डीजे नहीं चलेगा। इसके अलावा
nalanda के पुलिस कप्तान अशोक मिश्रा के दिशा निर्देश अनुसार सोमवार को ekangar थाना कैंपस से मुहर्रम पर्व को लेकर फ्लैग मार्च निकाला गया। इस दौरान स्थानीय लोगों से शांति विधि व्यवस्था बनाए रखने की अपील किया गया। ekangar थाना के थानाध्यक्ष अखिलेश कुमार झा एवं अपर थानाध्यक्ष प्रकाश कुमार झा ने बताया कि मुहर्रम पर्व को लेकर जो शहर में जुलूस निकलेगा उसके लिए थाने से लाइसेंस लेना होगा। लाइसेंस में यह भी बताया गया है कि 200 लोगों के लिए 20 लोगों का शपथ पत्र भरा कर देना होगा, साथ में आधार कार्ड लगाना होगा। ekangar थाना के थानाध्यक्ष अखिलेश कुमार झा एवं अपर थानाध्यक्ष प्रकाश कुमार झा मुहर्रम पर्व को शांतिपूर्ण मनाने एवं मुहर्रम पर्व पर शांतिपूर्ण तरीके से जुलूस निकालने का अपील किया है। शांति विधि व्यवस्था बनाए रखने के ख्याल से मंगलवार को ekangar थाना के थानाध्यक्ष अखिलेश कुमार झा एवं अपर थानाध्यक्ष प्रकाश कुमार झा ekangar थाना क्षेत्र के मुस्लिम मोहल्लों में जाकर मुस्लिम समुदाय के लोगों से शांतिपूर्ण तरीके से मुहर्रम पर्व मनाने की अपील करते हुए नजर आए। चिकसौरा थाना क्षेत्र के कोरामा पंचायत के फुलवड़िया गांव में कृषि का कार्य करने के दौरान सर्पदंश से एक किसान घायल हो गए। आसपास के लोगों की मदद से इलाज के लिए आनन फानन में अनुमंडलीय अस्पताल hilsa में लाकर भर्ती कराया। घायल किसान की पहचान चिकसौरा थाना क्षेत्र के कोरामा पंचायत के फुलवड़िया गांव निवासी अमीरक प्रसाद के 30 वर्षीय पुत्र टुनटुन कुमार के रूप में किया गया। ekangar थाना क्षेत्र के पार्थो मखदुमपुर गांव के खंधा के झाड़ी में एक अज्ञात व्यक्ति का शव बीते 13 जुलाई को ekangar थाना के पुलिस ने बरामद किया था। उसके बाद ekangar थाना के पुलिस शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए बिहार शरीफ सदर अस्पताल भेज दिया था। अब तक ekangar थाना पुलिस को इसकी पहचान नहीं हो पाई है।
ekangar थाना पुलिस दाह संस्कार करने की प्रक्रिया में जुट गई है।
hilsa फतुहा मुख्य सड़क के लोहंडा के पास तेज आंधी और बारिश के कारण सड़क पर एक पेड़ गिर गया, जिसके कारण आवागमन में परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। ग्रामीणों ने बताया कि आंधी और पानी के कारण अचानक सड़क पर एक पेड़ गिर गया, जिसके कारण आने जाने वाले लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। खासकर मुख्य सड़क होने के कारण इसी मुख्य मार्ग से ग्रामीण क्षेत्र के बस एवं अन्य गाड़ियां राजधानी पटना की ओर जाती है और राजधानी पटना से वापस इसी मुख्य रास्ते से गुजरती है।
ekangar तेल्हाड़ा पथ के चमरबिघा गांव के पास ट्रैक्टर के धक्के से साइकिल सवार गंभीर रूप से जख्मी हो गया। जख्मी व्यक्ति को आसपास के लोगों की मदद से इलाज के लिए ekangar के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में ले जाकर भर्ती कराया गया। जख्मी व्यक्ति की पहचान तेल्हाड़ा थाना क्षेत्र के मानसरिंगपुर निवासी स्वर्गीय रामाधीन सिंह के पुत्र सुनील कुमार के रूप में किया गया।
उदागंज थाना क्षेत्र के बरदाहा गांव की
गोरख बिंद के पत्नी मंजू देवी के द्वारा सोमवार को डीएसपी कार्यालय में पहुंचकर डीएसपी को एक आवेदन दी है, जिसमें बताई है कि बीते 27 जून को मारपीट हुआ था, जिसमें खुदागंज थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। अब केस उठाने के नाम पर बदमाशों के द्वारा जान मारने की धमकी लगातार मिल रहा है।
परवलपुर प्रखंड क्षेत्र के पवाई गांव में 24 घंटे का अखंड कीर्तन का आयोजन गांव समाज की सुख शांति को लेकर किया गया। इस दौरान विवेक कुमार के पुत्र डॉक्टर अमित कुमार एवं आलोक कुमार का अहम योगदान रहा। मंगलवार को 24 घंटे का अखंड कीर्तन का हवन एवं भंडारा के साथ समापन कर दिया गया। इस्लामपुर विधानसभा क्षेत्र के विधायक राकेश कुमार रोशन इस्लामपुर के राजद कार्यालय में जनता दरबार लगा लोगों की समस्या सुनने का काम किया। इस दौरान भूमि संबंधित ज़्यादा मामला देखने को मिला है। संबंधित पदाधिकारी को फोन के माध्यम से अवगत करा समस्या का समाधान करने के लिए कहा है। हिलसा अनुमंडल कार्यालय के एसडीओ कक्ष में एसडीओ प्रवीण कुमार जनता दरबार लगा तेरह आवेदकों की समस्या सुना एवं संबंधित पदाधिकारी को समस्या का निदान करने के लिए कहा है। ekangar प्रखंड क्षेत्र के उप पंचायत के बिशुनपुर गांव के भगवती स्थान में गांव समाज की सुख शांति को लेकर 24 घंटे का अखंड कीर्तन का आयोजन वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ सोमवार को किया गया। प्रकाश सिंह, विजय बिंद, दामोदर बिंद, जानकी बिंद ने बताया कि गांव समाज की सुख शांति को लेकर अखंड कीर्तन का आयोजन किया गया है। मंगलवार को 24 घंटा पूरा होने पर अखंड कीर्तन का समापन होगा, उसके बाद भंडारा का आयोजन होगा। हिलसा के बिहारी रोड में अंग्रेज के जमाने के जर्जर पुल को देखते हुए हिलसा के एसडीओ प्रवीण कुमार के द्वारा बड़े वाहनों का प्रवेश बंद कर दिया गया। फिर भी बड़े वाहन उल्लंघन करते हुए इस नियम का नजर आ रहा है, जो कि आप इस तस्वीर के माध्यम से देख सकते हैं। जाम के कारण हिलसा अनुमंडलीय अस्पताल के एम्बुलेंस एवं प्राइवेट एम्बुलेंस भी फंसे रहे।
हैं।
करापसराय थानाध्यक्ष अमित कुमार सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि करापसराय थाना क्षेत्र के बाहापर गांव में एक महिला की हत्या हुआ था। इस मामले को लेकर तीस पाँच दो हज़ार चौबीस को अठहत्तर बटा चौबीस करापसराय थाना में दर्ज किया गया था। इस मामले में फरार सतीश कुमार को करापसराय पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है बाहापर गांव से। मुहर्रम पर्व को लेकर करापसराय थाना क्षेत्र में शांति विधि व्यवस्था बनाए रखने को लेकर करापसराय थाना अध्यक्ष Amit Kumar Singh, BDO Vishal Anand flag march निकालने का काम किया, जो कि करापसराय थाना से निकलकर करापसराय बाजार के विभिन्न मोहल्ले से गुजर।